Hello FRIENDS, बहुत बहुत स्वागत है आपका Creative Learning Center में और, और आप देख रहे हैं फोटोशॉप ट्रेनिंग सीरीज का एक और बेहतरीन वीडियो। तो दोस्तों अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा और उम्मीद है कि आपने हमारा पिछला वीडियो भी देखा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं और आज हम बात करने वाले हैं clipping mask और quick mask के बारे में। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सो, आज हम इस आ, क्लास में बात करने वाले हैं clipping mask and quick mask के बारे में। क्या होता है Clipping Mask और क्या होता है quick mask? जैसा कि मैंने आपको पिछले क्लास में बताया था कि layer mask और वेक्टर मास्क हम कैसे इस्तेमाल करते हैं, तो आज हम बाकी के जो दो मास्क होते हैं Clipping Mask और quick mask, उसके बारे में भी यहाँ पे देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले आ, मैं यहाँ पे एक इमेज ले लेता हूं, कोई भी मैं पहले एक इमेज ओपन कर लेता हूं। तो हमारे पास ये इमेज ओपन हो चुका है। अब हम बात करते हैं कि Clipping Mask में करना क्या है। तो अभी मैं यहां से एक न्यू इमेज ले लेता हूं, मैं एक न्यू फाइल यहां पे ले रहा हूं अभी, ये देखिए, और मैं इस इमेज को ड्रैग करके यहां पे ड्रॉप कर देता हूं। अभी मैं यहां से एक सर्कल ले लेता हूं, ठीक है, एक सर्कल, और इसके अंदर मैं एक कोई कलर फिल कर देता हूं। अभी मैं आपसे बात करना, मैं अभी आपसे पूछूंगा कि आ, ये जो इमेज है मुझे इस सर्कल के अंदर चाहिए, तो हम इसको कैसे कर सकते हैं। देखिए जैसा कि हमने पहले भी देखा हुआ है, आप क्या कर सकते हो कि आप इस सर्कल को ऐसे कंट्रोल प्रेस करके सिलेक्ट कर सकते हो और यहां जाकर आप इसको कंट्रोल जे कर देंगे तो ये सर्कल के अंदर आ जाएगा। लेकिन बात है कि अब ये सर्कल के अंदर तो आ गया, लेकिन मैं चाहता हूं कि इस लड़की का फेस और ऊपर करना है, सो आप नहीं कर सकते क्योंकि आपने इसको कट कर लिया है, उस इमेज से इस पोर्शन को कट कर लिया है जिसको आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन अगर आप Clipping Mask का इस्तेमाल करते हैं तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं इसके अंदर, यानी कि आप अपने इमेज को किसी भी पोजीशन पे एडजस्ट कर सकते हैं। कैसे, चलिए मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले ये सर्कल है, तो इस सर्कल को यानी कि जिसके अंदर, जिस शेप के अंदर किसी इमेज को डालना है उस शेप को नीचे रखिए और उसके ऊपर ठीक उस इमेज को रखिए जिसको आपको उस शेप के अंदर डालना है। तो ये इमेज मैंने ये सर्कल के लेयर के ऊपर रख लिया है। अभी मैं क्या करूंगा कि अभी इसको Clipping Mask करने के लिए आपको जाना है लेयर में and then create clipping mask. आपने जैसे ही क्रिएट Clipping Mask किया, ये देखिए यहाँ पे ये क्लिप हो गया है। अभी आप बोलेंगे सर ये तो सेम टू सेम है, बिल्कुल भी नहीं। अगर मैं अभी चाहूं तो इस इमेज को ड्रैग करके एडजस्ट कर सकता हूं। सी, ये देखिए, मैं चाहूं तो इस इमेज को ड्रैग करके एडजस्ट कर सकता हूं, जबकि इस केस में मैं नहीं कर पा रहा था। तो ये एक फायदा है Clipping Mask का, यानी कि बहुत आसानी से आप किसी भी शेप के अंदर किसी भी इमेज को डाल सकते हैं। अभी मैं इसका एक शॉर्टकट भी आपको बता देता हूं। तो अगर सपोज मान लो कि अभी आपको इसको Clipping Mask से हटाना है तो क्या करेंगे, तो अगेन लेयर में जाइए एंड रिलीज Clipping Mask, और ये देखिए ये रिलीज हो जाएगा। इसका जो शॉर्टकट है वो है ऑल्ट कंट्रोल जी, ठीक है। इसका जो शॉर्टकट है मैं यहां पे लिख देता हूं, इसका जो शॉर्टकट है वो है alt control G, alt plus control plus G. ये Clipping Mask करने का शॉर्टकट है, ठीक है। ये हो गया आपका Clipping Mask का शॉर्टकट। और आपको मैं इससे भी एक शॉर्टकट तरीका बताता हूं, वो ये है, मैं इसको रिलीज करना है तो मैं again alt control G press करूंगा, वो रिलीज भी हो जाएगा। यानी कि ऑल्ट कंट्रोल जी जो है वो टॉगल करेगा Clipping Mask करने में और उसको रिलीज करने में। अभी मैं एक और आपको शॉर्टकट तरीका बताता हूं। सबसे पहले आप सर्कल को, जो सर्कल आपने बनाया है उसके ऊपर वाले लेयर में आप अपने इमेज को डाल दीजिए, जिस इमेज को आपको क्लिप करना है। उसके बाद ऑल्ट प्रेस कीजिए और ऑल्ट प्रेस करके आपको इन दोनों लेयर के बीच में जाना है। जैसे ही आप इन दोनों लेयर के बीच में जाएंगे, सी यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका कर्सर जो है एक डाउन एरो की के साथ एक एक स्क्वायर शेप में कन्वर्ट हो चुका है। अभी आपको बस यहाँ पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे वो अंदर चला जाएगा। अगर आपको इसको रिलीज करना है तो अगेन आप यहाँ पे आएंगे, आप देखेंगे कि उसी आइकॉन पे एक स्लैश का साइन बना होगा, तो ये रिलीज का साइन है, आप इस पर क्लिक करेंगे वो रिलीज हो जाएगा। तो इस तरीके से हम Clipping Mask का इस्तेमाल कर सकते हैं। Clipping Mask का इस्तेमाल आप और भी बहुत सारे डिजाइन्स को बनाने के लिए कर सकते हैं। जैसे सपोज मान लो मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं। मैंने ये इमेज ले लिया, अभी मैं इस इमेज को इसके अंदर डाल देता हूं, इसे कंट्रोल टी करके मैं इसे छोटा कर लेता हूं। सी, छोटा कर लिया। अभी मैं इसके अंदर ये डालूंगा तो आप इसके अंदर में भी ये इसको क्लिप कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको क्लिप किया और आप देख सकते हो काफी बढ़िया एक आपको इमेज का स्टाइल यहाँ पे मिल रहा है। आप इसे पकड़ के यहाँ पे आप ऐसे रख सकते हैं और ये देखिए इस तरीके से आप बहुत इजीली किसी भी इमेज को किसी भी शेप के अंदर आपको यहाँ पे एक स्प्लैटर का इफेक्ट भी मिल जाएगा। तो इस तरीके से हम quick mask का इस्तेमाल कर सकते हैं, सॉरी क्लिप मास्क का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी सिर्फ इतना ही नहीं, मैं आपको एक चीज और दिखाता हूं। कभी-कभी क्या होता है कि हमें थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है चीजों को करने में। जब अगर मान लो कि हमारे पास एक ऐसे राउंडेड रेक्टेंगल का कोई शेप है, ठीक है, मेरे पास सपोज ऐसे एक राउंडेड रेक्टेंगल का शेप है और इसके अंदर मुझे अगर किसी इमेज को डालना है तो हम क्या करेंगे, तो Clipping Mask के जरिए ये आप बहुत आसानी से कर सकते हो। और सी ये देखिए बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप यहां पे क्रिएट कर सकते हैं इसको Clipping Mask के जरिए। तो ये था Clipping Mask, जिसमें आप बहुत तरह तरीके की चीजें बना सकते हैं। आप चाहो तो खुद से कोई शेप बना के भी उसके अंदर क्लिप कर सकते हो, या फिर आप कोई भी इमेज पीएनजी इमेज ले सकते हो इंटरनेट से और उसके अंदर भी आप Clipping Mask कर सकते हैं। चलिए, जो नेक्स्ट masking के अंदर जो नेक्स्ट टॉपिक था वो था क्विक मास्क। तो क्विक मास्क क्या काम करता है, कैसे काम करता है, चलिए मैं आपको क्विक मास्क के बारे में भी समझाता हूं। तो सबसे पहले मुझे एक इमेज चाहिए, तो मैं वो पहले इमेज ले लेता हूं। जैसे कि ये मैंने इमेज यहां पे ले लिया, ठीक है, हमारे पास ये इमेज अवेलेबल है, मैंने इस इमेज को ले लिया है। अभी मुझे इसको सिलेक्ट करनी है, तो मैंने क्या किया कि मैंने ऐसे क्विक सिलेक्शन टूल पकड़ा और इसको ऐसे मैंने इसको ऐसे सिलेक्ट कर लिया। ये देखिए ये सिलेक्ट हो चुका है, इस कैरेक्टर को मैंने ऐसे सिलेक्ट कर लिया है। डन। अभी इसको सिलेक्ट करने के बाद अब क्विक मास्क का क्या रोल है यहां पे मैं आपको बताता हूं। ये एकदम प्रैक्टिकल चीज मैं आपको बता रहा हूं कि आखिर क्विक मास्क का रोल क्या है। देखो कभी-कभी क्या होता है कि जब हम ऐसे सिलेक्ट करते हैं ना इमेज को, तो मुझे ये समझ नहीं आता कि इमेज पूरा सिलेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है। जल्दीबाजी में या ध्यान नहीं देने की वजह से कभी-कभी सिलेक्शन का कुछ पार्ट, इमेज का कुछ पार्ट सिलेक्शन में नहीं आता है, जिसकी वजह से जब आप इसको ऐसे कट करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये देखिए यहां से आपके कुछ पोर्शन कट हो चुका है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा कि सिलेक्शन के बाद मैं क्विक मास्क का इस्तेमाल करूंगा। तो क्विक मास्क आपको मिलेगा कहां, ये देखिए जहां पे आप कलर फील करते हैं ठीक उसके नीचे एक छोटा सा मास्क दिख रहा होगा आपको, एक सिंबल दिख रहा होगा, आप इस सिंबल पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे यहां पे आपके इमेज को छोड़कर, यानी कि जो जो सिलेक्शन में है उसको छोड़कर बाकी सब थोड़ा सा रेड यानी कि ओवरले लुक में आपको दिख रहा होगा। अभी आप यहां पे आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन कौन सा एरिया है जो सिलेक्शन में नहीं आया है। सी, आप इसे थोड़ा सा जूम करिए और यहां पे चेक कीजिए, तो ये देखिए आपको पता चल जाएगा कि ये एरिया सिलेक्शन में नहीं आया है, ये एरिया भी सिलेक्शन में नहीं आया। तो अभी आपको क्या करना है, अभी आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको ब्रश लेनी है और ब्रश लेकर यहां से आपको व्हाइट को ऊपर करना है और आपको इसके अंदर इस तरीके से ऐड करना है, यानी कि इस, इस तरीके से आपको इसके ऊपर ब्रश को चलाना है। ये देखिए आप इसके जो भी एलिमेंट आपका डीसिलेक्ट है आप उस पे इस ब्रश को इस तरीके से चला दीजिए।
ठीक है, याद रहे अगर आपको यहाँ पे ऐड करना है तो इसको व्हाइट को ऊपर रखना होगा। तो मैं मुझे ऐड करना है तो ये देखिए यहाँ पे मैं अभी घड़ी वाला पोर्शन को भी लेता हूँ। यहाँ पे भी मेरा कुछ पोर्शन था जो सिलेक्शन में नहीं था, तो मैंने इसको भी यहाँ से ऐसे सिलेक्ट कर लिया। ये देखिए यहाँ पे कुछ हेयर वाला पोर्शन भी है जो सिलेक्शन में शायद अच्छे से नहीं आया है, तो आप इसका भी कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी उसको थोड़ा सा अवॉइड कर रहा हूँ। हेयर सिलेक्शन मैं आपको बाद में बता दूंगा। ये देखिए अभी ये चीज मेरा यहाँ पे हो चुका है और देख सकते हैं आप यहाँ पे पूरी तरीके से सिलेक्ट हो चुकी है। ये वाला पोर्शन थोड़ा सिलेक्ट नहीं है तो मैं इसके ऊपर भी ऐसे ब्रश कर लेता हूँ, सी, और यहाँ पे भी मैं थोड़ा सा ऐसे ब्रश चला लेता हूँ। तो आप देखिए ये पूरी तरीके से अभी सिलेक्शन में आ चुका है। अभी आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आप यहां से क्विक मास्क को ऑफ कर दीजिए। आप ऑफ करने के बाद देखेंगे कि आपकी ये जो सिलेक्शन है पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। तो ये बेनिफिट होता है जब आप क्विक मास्क का इस्तेमाल करते हैं, तो आप बहुत जल्दी में यानी कि क्विकली आप ये देख सकते हैं कि आपका कौन सा पार्ट सिलेक्शन हुआ है और कौन सा नहीं। अभी आप देख सकते हैं यहां पे, तो ये देखिए पूरी तरीके से आपकी इमेज सिलेक्ट है, जबकि यहां पे ये सिलेक्ट नहीं हुआ था। तो इस तरीके से हम क्विक सिलेक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस पे भी कर सकते हैं। जैसे अगर मैं इस इमेज की अगर मैं बात करूं तो चलिए मैं इस इमेज में भी थोड़े से सिलेक्शन बना लेता हूं ऐसे क्विक सिलेक्शन टूल से, और ये सारे वर्जन में अवेलेबल है, तो उसके लिए आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अभी देखो जैसे मैं ऐसे सिलेक्ट किया और मुझे लगा कि चलो यार अभी तो मेरा सिलेक्शन हो गया कंप्लीट। अभी मैं जैसे ही क्विक सिलेक्शन पे क्लिक करूंगा मुझे पता चल जाएगा कि बहुत सारे एरिया ऐसे हैं जो सिलेक्ट नहीं हुआ है और बहुत सारे एरिया ऐसे भी हैं जो ज्यादा सिलेक्ट हो गया है। तो चलिए यहाँ पे अभी मैं इसको पेंट करके इसको हटाता हूँ। इस क्विक सिलेक्शन में आके आपको ब्रश पे जाना है और ब्रश को लेके आप इसको ऐसे पेंट कर लीजिए। तो ये देखिए मैं इसको व्हाइट से पेंट कर रहा हूं। अभी वो पूरी की पूरी चीजें, ये जो रेड वाली पार्ट है वो अभी हटना शुरू हो गया है। ये देखो आप इसको थोड़ा अच्छे से आपको करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ से ऐसे पेंट कर रहा हूँ, मैं अभी रफली पेंट कर रहा हूँ, आप जब भी प्रैक्टिस करेंगे तो इसको बहुत अच्छे से करना है। चलिए ये हो गया। अभी आप देखेंगे यहाँ पे साड़ी वाला पोर्शन, यहाँ पे आप देखेंगे ये हाथ वाला पोर्शन में भी प्रॉब्लम है। ये देखिए बैंगल वाला जो पोर्शन था वो भी पूरा सिलेक्ट नहीं हुआ था। सी, तो अभी मेरा इधर पूरा सिलेक्टेड हो गया, लेकिन अभी कुछ पोर्शन यहाँ पे है जो कि ज्यादा सिलेक्ट हो गया, जो मुझे नहीं चाहिए। तो आप यहाँ से ब्लैक को ऊपर कर लीजिए और ब्लैक को ऊपर करने के बाद आप इसे पेंट कर दीजिए। तो देखिए ये अभी रेड हो रहा है, मतलब कि वो सिलेक्शन से बाहर जा रहा है। तो मुझे इसको रेड ही करना है, मैंने ऐसे इसको कर लिया।
और अभी आप यहां से क्विक सिलेक्शन से बाहर निकल जाइए तो देखेंगे कि आपकी इमेज पूरी तरीके से सिलेक्ट हो चुकी है। अभी आप यहां पे आकर देखिए, ये देखिए, सी आपकी इमेज पूरी तरीके से सिलेक्ट हो चुकी है। तो इस तरीके से हम क्विक सिलेक्शन का इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको क्विक सिलेक्शन और Clipping Mask समझ आया होगा। आप इससे जो भी मैंने आपको बताया इसकी आप प्रैक्टिस कीजिए और प्रैक्टिस करके आप हमें इंस्टाग्राम में टैग कर सकते हैं और आप हमें मेल भी कर सकते हैं और आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। व्हाट्सअप का जो ग्रुप लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप वहां पे जाइए और डायरेक्टली अपने फाइल को शेयर करिए हमारे साथ और लाइव फीडबैक आप उससे ले सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बने रहिए हमारे चैनल के साथ। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और नई टॉपिक के साथ। तब तक ले दीजिए हमें इजाजत। Bye bye, take care and most important, happy learning.